हेलो स्टूडेंट्स, आज हम क्या कर रहे हैं, rscit के जितने भी एग्जाम हुए हैं, देखो फर्स्ट एग्जाम rscit का जब लागू हुई थी 23 मई 2013 से ये एग्जाम हो रहा है और आज तक जितने भी एग्जाम हुए उन सभी एग्जाम्स के जो भी पेपर्स आए हैं उनका हम सॉल्यूशन करेंगे, उनके आंसर की बताएंगे आपको कि कौन-कौन से क्वेश्चंस आए। वन बाई वन करके एक वीडियो हम में हम एक पेपर को डिस्कस करेंगे। तो अभी तक आपके पास जो भी, यदि आपको rscit के जितने प्रीवियस ईयर के पेपर चाहिए और उनका सॉल्यूशन चाहिए, यदि आप किसी भी जैसे राजस्थान गवर्नमेंट एग्जाम का तैयारी कर रहे हो तो उसमें भी पटवारी में इन एग्जाम्स में कंप्यूटर के क्वेश्चंस आते हैं और ये जो क्वेश्चंस आते हैं वो यहीं से आते हैं। जो भी पुराने जो भी पेपर्स हैं जैसे rscit का हो गया या कोई गवर्नमेंट एग्जाम का हो गया, यहीं से, क्योंकि देखो राजस्थान गवर्नमेंट का खुद का ये एग्जाम है तो क्वेश्चंस यहीं से आते हैं। तो अभी तक आपने यदि हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि हम यहाँ पे एक बहुत बड़ी सीरीज लेके आ रहे हैं कि rscit के जितने भी एग्जाम्स हैं उन सभी एग्जाम्स के प्रीवियस ईयर पेपर्स को हम डिस्कस करेंगे। इसका देखो फायदा ये होगा कि थर्टी फर्स्ट मतलब 31 जनवरी को भी एक rscit का एग्जाम होने जा रहा है, तो उसमें भी हेल्प मिलेगी कि कुछ क्वेश्चंस क्या पता प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस से आ जाएं। तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जितने भी वीडियो हम अपलोड करते जा रहे हैं उनको वन बाय वन करके देखते जाना। देखो स्टार्टिंग में जो एग्जाम हुआ था rscit का, जो पहला ही पहला एग्जाम हुआ था वो 23 मई 2013 को हुआ था और तब से लेकर आज तक के जितने भी पुराने पेपर्स हैं हम इस यूट्यूब में हमारी इस यूट्यूब चैनल पर अपलोड करने जा रहे हैं। तो एक प्लेलिस्ट मिलेगी आपको बहुत बड़ी सारी, आप प्लेलिस्ट के हेल्प से भी सारे वीडियो देख सकते हैं। तो देखो हमारे पास ये लिस्ट है कि कितने एग्जाम्स हो चुके हैं अभी तक rscit के। तो स्टार्टिंग rscit का एग्जाम की 23 मई 2013 से हुई है, जिसके पेपर आज हम डिस्कस करेंगे। उसके अलावा वन बाई वन करके देखो 14 में 15 में जितने भी पेपर्स हुए हैं, फिर ये 16 के आ गए, फिर ये देखो 17 के आ गए, फिर 18 के आ गए और 19 के, और अभी जो लेटेस्ट rscit का एग्जाम हुआ था वो 6 दिसंबर 2020 को हुआ था। तो इसको भी डिस्कस करेंगे कि 31 जनवरी से पहले पहले इन पेपर्स को हम डिस्कस करने का इरादा है। यदि ये पेपर्स नहीं होते तो हम ये ऊपर वाले ये ज़रूर डिस्कस करेंगे, क्योंकि अभी जो न्यू सिलेबस के अकॉर्डिंग है तो पेपर जो 31 को होगा वो भी न्यू के अकॉर्डिंग ही होगा, लेकिन फिर भी ट्राई करेंगे कि हम इन वीडियोस को अपलोड कर दें, क्योंकि बाद में भी जो भी एग्जाम आएंगे उनमें भी ये हेल्प करेगा। तो हमारा जो फर्स्ट क्वेश्चन है, जो 23 मई 2013 को जो पेपर हुआ था, उसका फर्स्ट क्वेश्चन है कि इंटरनेट एक्सप्लोरर क्या है। तो कोई म्यूजिक प्लेयर, म्यूजिक प्लेयर के काम थोड़ा आता है। देखो आप जब भी वेबसाइट गूगल क्रोम ओपन करते हो या फिर जैसे इंटरनेट एक्सप्लोरर भी आजकल आता है ऐसे ई करके, तो उसको ओपन करते हो तो वहाँ वेबसाइट वगैरह में सर्च करने के लिए काम आता है। तो वो क्या होगा, ये आपका वेब ब्राउजर होगा। तो इंटरनेट एक्सप्लोरर क्या है, एक वेब ब्राउजर, ये आपको याद रखना है।
सेकंड क्वेश्चन है आपका कि संक्षिप्त रूप डी आई एम एम का विस्तारित रूप है, मतलब इसकी फुल फॉर्म आपसे पूछिए तो इसकी जो फुल फॉर्म होगी, डी का मतलब ड्यूल, ई का मतलब इन, एम इनलाइन और एम का मतलब मेमोरी मॉड्यूल। तो ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, डी। तो डी आई एम एम का फुल फॉर्म होगा ड्यूल इनलाइन मेमोरी मॉड्यूल। आपको रट लेना है इनको, क्योंकि डायरेक्ट क्वेश्चन आते हैं, इनमें दिमाग लगाने की जरूरत है नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्वेश्चन नंबर थ्री क्या है कि कंप्यूटर में बी एम पी छवियों इमेज का तात्पर्य क्या है। जैसे जेपीजी इमेज होती है, इस तरीके से होती है ना जितनी भी इमेज, तो ये बी एम पी एक इमेज का एक टाइप है। तो इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है बिट मैप, बी का मतलब बिट मैप, बिट मैप, जो ऑप्शन सी हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन जो क्वेश्चन नंबर जो फोर है ये हो गया, इनमें से कौन सा इनपुट और आउटपुट युक्ति नहीं है। देखो क्वेश्चन से जो गड़बड़ करते हैं वो हमेशा है या नहीं में करते हैं। तो देखो प्लोटर क्या होती है, एक आउटपुट यूनिट होती है जो हम बड़े बड़े फ्लेक्स वगैरह बनवाते हैं वो सभी होगा। मॉनिटर, मॉनिटर भी क्या होती है, एक आउटपुट होगी, और आपकी स्पीकर भी क्या होती है, एक आउटपुट होती है, क्योंकि इससे भी तो आवाज निकलती। तो कौन सा बच गया, A L U. A L U ने तो इनपुट है, उन्हें आउटपुट, क्योंकि ये तो एक सीपीयू का पार्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फाइव देखो, एच डी एम आई पोर्ट का विस्तारित रूप है। तो एच डी एम आई एक केबल भी आती है ना, तो वही सेम ये भी एच डी एम आई है, तो वो केबल वगैरह क्यों यूज करते हैं, तो इसका जो फुल फॉर्म है, एच का मतलब होगा हाई, डी का मतलब डेफिनेशन, एम का मतलब मल्टीमीडिया, ई का मतलब इंटरफेस। इंटरफेस क्या होता है, जैसे कोई केबल वगैरह हम किसी दूसरे सिस्टम से ऐड कर रहे हैं तो वो इंटरफेस ही होता है एक्चुअल में, एक को दूसरे से कनेक्ट करना। तो ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर होगा, high definition multimedia interface. Question number six देखते हैं, टीसीपी आईपी का विस्तारित, ये नेटवर्किंग से क्वेश्चन है। और टीसीपी आईपी देखो इसका तो सिंपल सा है कि इंटरनेट प्रोटोकॉल होता है, और ये एक उसी के थ्रू होती है, जो ये इसका ऑप्शन हो गया सी कि transmission control protocol, internet protocol. दो तरीके के प्रोटोकॉल हो गए, एक तो ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल और इंटरनेट प्रोटोकॉल। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सेवन देखें, क्वेश्चन नंबर सेवन वगैरह ये देखो विंडो से रिलेटेड है। ये बोला कि किसी भी फाइल या फोल्डर को हमेशा के लिए मिटाने हेतु हम इस्तेमाल करते हैं। तो देखो एक तो हम सिंपल डिलीट क्लिक करते हैं, तो डिलीट कर, क्लिक करेंगे ना तो वो क्या होता है कि जो भी कंटेंट है वो रिसाइकल बिन में जाएगा। ठीक, लेकिन हमें रिसाइकल बिन में नहीं रखना, हमें सिस्टम से बिल्कुल परमानेंट डिलीट करना है। तो उसके लिए हम शॉर्टकट की यूज करते हैं ऑप्शन सी, मतलब शिफ्ट प्लस डिलीट करेंगे तो आपके पास रिसाइकल बिन में नहीं जाके वो सिस्टम से परमानेंट डिलीट हो जाएगा। अदरवाइज क्या करेंगे, डिलीट के ऑप्शन यदि हम करते हैं, क्लिक करते हैं तो क्या होता है वो रिसाइकल बिन में जाता है और वहां से फिर डिलीट करना पड़ता है जब जाके सिस्टम से जाता है। यदि आपको परमानेंट बिना रिसाइकल बिन में गए हुए यदि कंटेंट को डिलीट करना है तो आपको क्या दबाना पड़ेगा, शिफ्ट और डिलीट।
क्वेश्चन नंबर जो एट है, क्वेश्चन नंबर एट भी बहुत अच्छा है कि किसी फाइल का नाम बदलने के लिए इस फंक्शन कुंजी का इस्तेमाल करते हैं। देखो यहाँ पे दो चीजें, एक तो पीसी होता है, एक आपका लैपटॉप होता है, ठीक। अब पीसी में तो क्या होता है कि जो फंक्शन की होती है वो ऊपर होती है, F one, F two, F three, F twelve तक। तो वहां तो क्या होता है डायरेक्ट इनको डायरेक्ट प्रेस करने से वो वर्क करते हैं। लेकिन लैपटॉप में क्या होता है कि एफ एन तो एक नीचे की होती है और एफ वन, एफ टू ये सब ऊपर होती है, तो इसके कॉम्बिनेशन से एक वर्क करती है फंक्शन की। तो देखो जो ये बोल रहा है कि नाम बदलने के लिए, तो F2 जैसे क्लिक करो, जैसे ये आपके पास किसी फाइल का ऑलरेडी नेम है तो F2 click करोगे तो इसमें नेम चेंज करने का ऑप्शन आ जाता है कि आप नेम चेंज कर सकते हो, तो F2। और यदि आप लैपटॉप में करोगे तो ये Fn और F2 दोनों के कॉम्बिनेशन से आप यहाँ पे फाइल का नाम चेंज कर सकते हो। तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो गया, option number B. Question number nine क्या है कि ऑपरेटिंग सिस्टम का या के कार्य, तो ऑपरेटिंग सिस्टम का कार्य प्रक्रिया मैनेजमेंट में भी है, मेमोरी मैनेजमेंट में भी है और फाइल मैनेजमेंट में है, क्योंकि ऑपरेटिंग सिस्टम के बिना तो काम ही नहीं होगा, क्योंकि किसी भी सिस्टम को चलाने के लिए ऑपरेटिंग सिस्टम होना जरूरी है। तो ऑप्शन डी हो गया इसका करेक्ट आंसर, उपरोक्त सभी। क्वेश्चन नंबर जो टेन है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जी यू आई की फुल फॉर्म है, ये बहुत ही एग्जामों में आता है तो इसको आपको रट ही लेना है। इसका मतलब होता है कि graphical user interface, graphical user interface. तो ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो गया। क्वेश्चन नंबर इलेवन में देखो क्या बोला है कि ईमेल पते को ध्यान में रखते हुए सही विकल्प है। एक तो ये है कि ईमेल के अंदर जैसे सिंपल सा मैं लिखूँ कि A B C at the rate Gmail dot com जो भी है, ये तो मैंने जीमेल का वो बनाया ईमेल, ईमेल किसी का बना सकते हैं, लेकिन उसके लिए कंडीशन है कि एट द रेट तो आना ही आना चाहिए, ये भी सही है। उसके बाद में ये बोला कि यहाँ पे कहीं पे भी स्पेस नहीं आना चाहिए जीमेल में, आप अंडर स्कोर वगैरह कुछ यूज कर सकते हो लेकिन स्पेस नहीं आना चाहिए। तो बी भी करेक्ट है, इसका मतलब ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो गया कि ए और बी दोनों इसमें सही है, तो ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो गया। क्वेश्चन नंबर जो ट्वेल्व है वो ये है कि दस्तावेजों को सेव करते समय सेव एंड सेव एज में डिफरेंस क्या है, क्योंकि देखो दो ऑप्शन आते हैं, एक तो सेव आता है, एक आपका सेव एज आता है, तो इन दोनों में डिफरेंस क्या है। आप देखो जैसे सेव पे क्लिक करते हो ना तो ऑलरेडी जिस भी नेम से पहले फाइल थी वो उसी में उसी लोकेशन पे सेम फाइल सेव होती है। लेकिन यदि हम सेव एज की बात करें तो सेव एज में क्या होता है कि वो जो फाइल है उसकी न्यू लोकेशन मांगता है, वो न्यू नेम मांगता है कि आप फर्दर जो पुरानी वाली फाइल है उसमें कोई चेंज नहीं होगा, आप उसकी कॉपी बना सकते हो दूसरी जगह। तो सेव तो क्या होगा, देखो कोई भी अंतर नहीं है, ये तो गलत बात है, अंतर तो होता है, नहीं तो ये दो ऑप्शन होते ही क्यों। तो सेव उस दस्तावेज को संग्रहित करेगा जो पहले से किसी स्थान पर है, ये ठीक है। सेव एज हमें नाम और स्थान बदलने की अनुमति देता है, ये भी सही है। यहाँ पे बोला बी और सी दोनों, तो ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, डी इसका सही आंसर है।
क्वेश्चन नंबर जो थर्टीन है ये है कि इनमें से कौन सा font style M S Word में नहीं है। तो आप खुद देखोगे कि यहाँ जो नीचे आता है ना, ये एक आता है बोल्ड, एक आता है आपका इटैलिक, ठीक, और एक आता है आपका रेगुलर। ये तो फॉन्ट स्टाइल है, तो कौन सा फॉन्ट स्टाइल नहीं है यहाँ पे? सब स्क्रिप्ट और सब वो तो अलग चीजें आती हैं। क्वेश्चन नंबर जो फोर्टीन है वो बोले कि कंट्रोल पी इस्तेमाल होता है तो दस्तावेज को छापने के लिए, कंप्यूटर को बंद करने के लिए, या वर्ड फाइल को बंद करने के लिए, या दस्तावेज की कॉपी पेस्ट करने के लिए। कंट्रोल पी का मतलब होता है प्रिंट करने के लिए, तो प्रिंट करने का मतलब हो गया कि दस्तावेज को छापने के लिए, तो ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो गया। जल्दबाजी में क्या करते हैं कि कॉपी पेस्ट, तो कॉपी पेस्ट के लिए तो कंट्रोल सी तो कॉपी के लिए होता है और कंट्रोल प्लस we किसके लिए होता है, पेस्ट के लिए होता है। तो छापने का मतलब हो गया सिंपल सा प्रिंट करने के लिए, ठीक। तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो गया, option number A. Question number जो 15 है वो ये है कि टेबल बनाते समय एमएस वर्ड में माउस पॉइंटर कैसा दिखता है। देखो जैसे भी आप एमएस वर्ड में आप यदि टेबल बनाते हो तो आपको पता है कि वहां पे जो माउस आपका एक पेंसिल की तरह वर्क करने लग जाता है, ऐसे एक पेंसिल जैसा साइन आता है। तो यहाँ पे सिंपल सी बात हो गई कि वो कैसा दिखेगा आपको, माउस पॉइंटर एक पेंसिल की तरह दिखेगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर जो 16 है, पावर पॉइंट प्रदर्शन में कौन सी फाइल प्रारूप नहीं जोड़ा सकता। देखो जैसे आप ये पावर पॉइंट में एक प्रेजेंटेशन बना रहे हो, ये सिंपल एक ओपन कर लिया हमने एक पेज, ठीक, एक सीट है क्योंकि ये सीट हो गई। अब सीट में देखो हम जेपीजी इमेज भी इंसर्ट कर सकते हैं, जैसे जाएंगे तो हम कट को पेस्ट करके एक जी I F zip file भी एक इमेज ही होती है जो चलती रहती है, है ना, एक वेव भी एक फाइल का नेम है वो भी हम यहाँ पे डाल सकते हैं। लेकिन जो एस टी एम है ये हम फाइल प्रारूप हम हमारे जो सीट है प्रेजेंटेशन की उसके अंदर नहीं डाल सकते, तो ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो गया। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर जो 17 है ये है कि कौन सी कुंजियों के संयोजन से पावर पॉइंट प्रस्तुतिकरण में नया स्लाइड जो होता है जोड़ा जाता है। जैसे आपके पास ऑलरेडी देखो इधर स्लाइडें आती हैं खूब सारी, ऐसे स्लाइड नंबर वन टू थ्री है ना फोर इस तरीके से। और यहाँ पे क्या होता है ये पूरा ओपन होता है ऐसे, ये पूरा ये आपकी एक जैसे इस पे काम कर रहे हैं तो ये स्लाइड यहाँ पे बड़ी होके दिखेगी। तो ये बोल रहे हैं कि यहाँ पे यदि कोई सीट यदि आपको ऐड करना हो तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, तो कंट्रोल एक्स तो सिंपल कट के लिए होता है, न्यू का मतलब हो जाएगा कि एक नई पावर प्रेजेंटेशन आपकी हो जाएगी, स्लाइड नहीं जुड़ेगी। कंट्रोल जेड आपका अंडो वगैरह उनमें काम आता है। तो यहाँ पे कंट्रोल एम से क्या होगा, जैसे इसके नीचे एक और यदि फाइल वो सीट आपको इंसर्ट करनी है तो आप control M control plus M से आप यहाँ पे इंसर्ट कर सकते हो। तो कौन सा ऑप्शन सही हो गया, ऑप्शन नंबर डी। आस्की का विस्तारित रूप है, ये एक जैसे बाइनरी वगैरह आ रही है इस तरीके से, यदि कोई नंबर को और इनको प्रेजेंटेशन करने की जो तरीके है ना, उसी तरीके से ये है। तो इसके ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन भी आता है। तो ए का मतलब होता है अमेरिकन, ये ऑप्शन ए इसका करेक्ट है कि अमेरिकन, एस का मतलब स्टैंडर्ड, सी का मतलब कोड फॉर इंफॉर्मेशन इंटरचेंज। तो ये याद कर लेना कि आस्की का फुल फॉर्म क्या होता है। तो क्वेश्चन नंबर नाइन पे, नाइनटीन पे चलें। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन क्या है, आधुनिक कुंजी पटल कीबोर्ड, जो कीबोर्ड होता है ना आपका, उसमें फंक्शन कीज कितनी होती है? तो ऊपर होती है ये पता है कि एफ वन से लेके और कहाँ तक होती हैं, एफ ट्वेल्व तक। तो कितनी हो गई टोटल, ट्वेल्व। तो कौन सा ऑप्शन सही हो गया, डी। उसके बाद में बोला कि बाइनरी प्रणाली में एट के द्वारा, एट को किसके द्वारा व्यक्त किया जाता है? तो इसका सिंपल सा ये फंडा होता है कि आप इस तरीके से करो, ठीक, इस टू से डिवाइड करो, फिर ये, फिर यहाँ पे रिमाइंडर वगैरह। लेकिन यदि आपको इस तरीके से दे रखा है तो ये सिंपल सा देखो, यदि मैं इसको यदि आपको डेसिमल में चेंज करना चाहूँ तो यहाँ पे ऐसे करते हैं, सबसे पहले तो ये लेते हैं टू की पावर जीरो इंटू जीरो, ये जीरो यहाँ पे आ गया फर्स्ट वाले के टू की पावर, फिर प्लस, फिर यहाँ पे तो जीरो है लेकिन टू की पावर की मल्टीप्लाई हुई वन, फिर ये जीरो इंटू टू की power two plus zero, sorry one है, देखो ये वन इंटू टू पावर थ्री, तो देखो ये भी जीरो हो गया, ये भी जीरो हो गया, ये भी जीरो हो गया, और ये क्या हो गया एट। तो इसका ओवरऑल आंसर कितना आ रहा है, एट। तो यही क्या हो गया इसका आंसर हो जाए। यदि इसको देखें कि इसका डेसिमल एक्सपेंशन क्या है, तो जैसे जीरो जीरो वन जीरो है, तो सिंपल सी बात है, देखो यहाँ से करते हैं हमेशा, तो जीरो और इसके साथ टू पावर जीरो, क्योंकि टू की पावर यहाँ से बढ़ती जाएंगी जीरो वन टू थ्री, और ये नंबर उसके साथ मल्टीप्लाई होते जाएंगे। देखो फिर ये one two raise to power one plus आगे वाले तो वो जीरो मल्टीप्लाई होके जीरो होंगे, तो इसकी वैल्यू कितनी आ रही है टू, तो ये तो टू को रिप्रेजेंट कर रहा है। इसी तरीके से ये किसको रिप्रेजेंट करेगा, फोर को रिप्रेजेंट करेगा। ये किसको रिप्रेजेंट करेगा, वन को रिप्रेजेंट करेगा। तो कौन सा ऑप्शन हो गया, ए। क्वेश्चन नंबर जो ट्वेंटी वन है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन की एक दस्तावेज की सभी सामग्री को, सभी सामग्री को चयनित करने के लिए, यानी सभी को एक साथ सेलेक्ट करने के लिए हम कौन सी कुंजी का यूज करते हैं, शॉर्टकट की का कंट्रोल प्लस ए, यानी control all. Question number twenty two क्या है कि इनमें से कौन सा एमएस ऑफिस, एमएस ऑफिस का वैध संस्करण नहीं है, कि एमएस ऑफिस का कोई सा भी वर्जन आया या नहीं आया ऐसा। तो देखो 2007 तो ये तो बहुत ही फेमस हुआ था, ये भी था, ये 1970 भी था, लेकिन कौन सा वर्जन अभी तक नहीं आया हुआ, 2005। तो ऑप्शन कौन सा हो गया, सी इसका करेक्ट आंसर हो गया। नेक्स्ट, इनमें से कौन सी कीज वर्तनी और व्याकरण, मतलब स्पेलिंग चेक करने के लिए इनके लिए कौन सी की का यूज करते हैं, तो ये इसका डायरेक्ट आंसर है एफ सेवन। और ये राजस्थान पुलिस वगैरह में भी बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है, पटवारी में भी पूछा गया, मतलब राजस्थान गवर्नमेंट में भी बार बार ये क्वेश्चन पूछा जाता है, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखो 24, Q W E R T Y, E R T Y ये किससे संबंधित है? देखो ये कीबोर्ड से संबंधित है। कीबोर्ड से संबंधित का मतलब क्या होता है कि ये जो लेटर्स है ना Q W E R T Y एक लाइन में आते हैं। आप ये देखना, ये चीजें कीबोर्ड को देखोगे ना तो ये एक लाइन में आते हैं, तो वो कीबोर्ड का टाइप भी बोल देते हैं कभी कि इस टाइप के कीबोर्ड हम यूज करते हैं। क्वेश्चन नंबर 25, HTML का फुल फॉर्म क्या है? तो HTML का फुल फॉर्म क्या है? हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज। ये तो याद ही कर लेना भाई, ये तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बार बार आता है। एच का मतलब हाइपर, टी का मतलब टेक्स्ट, एम का मतलब मार्कअप, एल का मतलब लैंग्वेज। क्वेश्चन नंबर 26, मोड, मॉडेम की मतलब क्या होता है? देखो इसका मतलब सिंपल सा काम याद रखना कि मॉडेम में एमओ का मतलब होता है मॉड्यूलेशन और डी ई एम का मतलब होता है डी मॉड्यूलेशन। तो सिंपल सा modulation and demodulation, option number A इसका करेक्ट आंसर हो गया। फिर बोला है कि पीसीआई की फुल फॉर्म क्या है? तो पीसीआई की फुल फॉर्म है बेटा D, peripheral component interconnect, peripheral component interconnect. तो ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर हो गया। एमआईसीआर क्या होता है? देखो एमआईसीआर जो होता है ना वो आपके क्या होता है, जो चेक वगैरह होते हैं ना तो उनमें जो यहाँ पे जो कोड वगैरह होता है ना उसको रीड करने के लिए काम में लेते हैं। तो एमआईसीआर की फुल फॉर्म क्या है कि मैग्नेटिक इंक कैरेक्टर रिकॉग्नाइजेशन। यहाँ रिकॉग्निशन लिखा हुआ वही बात है, तो ये होगा मैग्नेटिक इंक कैरेक्टर रिकॉग्नाइजेशन। ये वैसे भी पूछता है कि चेक वगैरह में इनमें कौन सी हम टेक्निक यूज करते हैं उसको रीड करने के लिए, तो एमआईसीआर इसका आंसर हो जाएगा। फिर बोला कि कर्सर के बाईं ओर के अक्षर कि कौन से कुंजी से मिटते हैं, तो देखो ये आपका कर्सर हो गया, ये इधर क्या हो गया आपका राइट हो गया, और इधर क्या हो गया लेफ्ट हो गया। तो लेफ्ट तो हम बैक स्पेस से करते हैं, जबकि राइट वाले हम डिलीट से करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे बैक स्पेस इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद एम एस एक्सेल प्रोग्राम में खानों की चौड़ाई पंक्ति किसमें मापी जाती है? जो एम एस एक्सेल में ये जो आते हैं ना ये, तो इनकी जो चौड़ाई वगैरह रही किससे नापी जाती है, वो इंच में नापी जाती है, option C. Bar code reader क्या है? जैसे हम कहीं जाते हैं दुकान वगैरह में तो बार कोड लगे हुए थे इस तरीके से, ये इस तरीके से लाइनों वाले ये बार कोड होते हैं। तो ये क्या होती है आपकी बार कोड रीडर, ये होगी आपकी एक इनपुट युक्ति, मतलब ये इनपुट है, इससे हमें चीज़ें इंसर्ट की जाती हैं, कोई उसका कोड होता है, उसके रेट वगैरह जो भी है। क्वेश्चन नंबर 32 क्या है, पेन ड्राइव इस्तेमाल, पेन ड्राइव किस में काम आती है आपकी भंडारण में, कि हम कोई भी फाइलें वगैरह वो डाउनलोड करके उसमें सेव कर सकते हैं। ये तो कौन सा ऑप्शन हो गया, ऑप्शन नंबर बी, भंडारण हेतु। क्वेश्चन नंबर जो 33 वो है कि डिम टिम बर्नर्स ली द्वारा कौन सी अवधारणा की, तो ये तो दी W W W world wide web, इसकी भी फुल, फुल फॉर्म पूछी जाती है, तो वर्ल्ड वाइड वाइड वेब।
ठीक है, ये भी याद रखना। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर जो थर्टी फोर है वो है कि भारतीय सुपर कंप्यूटर का उदाहरण नहीं है, ये पूछे तो नहीं है तो अनुराग और परम तो यहीं के है, तो कौन सा ऑप्शन हो गया, ए, ऑप्शन नंबर ए है, A S four double zero, ये भारत का सुपर कंप्यूटर नहीं है। क्वेश्चन नंबर जो थर्टी फाइव है, एस ए टी ए की फुल फॉर्म पूछ रहे हैं, तो एस ए टी ए की फुल फॉर्म होती है, एस का मतलब सीरियल, ए का मतलब एडवांस, टी का मतलब टेक्नोलॉजी, ए का मतलब अटैचमेंट, तो option number B serial advance technology attachment, तो ऑप्शन नंबर कौन सा हो गया, बी। इस तरीके से जो भी तेईस मई 2013 को जो पेपर हुआ था वो आपका कंप्लीट। नेक्स्ट जो भी वीडियो आएगा वो हम धीरे धीरे वन बाय वन करके सभी पेपर डिस्कस करेंगे, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, यदि वीडियो आपको पसंद आया तो लोग अपने फ्रेंड्स को भी शेयर करें, जिससे उनको थर्टी फर्स्ट को जो भी एग्जाम होने वाला है उसमें बहुत ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट मिले। Thank you.